नमस्कार यूथ कारणर में आपका स्वागत है मैं विमला प्रजपत आजमगड फरीहा में आईडियल जनलिष्ट एसोसियेसन निजामाबाद तहसील की हुई बैठक जिला अध्याच अजेकुमार मिस्रा के निर्देश पर फरीहा चौकपर सारधा पपलिक स्कूल के प्रां के लिए संगठन सदय तयार रहेगा और घटना दूरघटना होने पर पच्छास हजार का बीमा हर पत्रकार को दिया जाएगा वही प्राम्ति संग्रक्षक ने श्री संजयक्मार पांडे ने कहा कि प्रत्यक पत्रकार का हित सरवोपर है इसके लिए हम लोग सासन प्रसासन से लड़ाई लड़ने के लिए तयार हैं। कुद्धिस जो एक मुकाम बनाया है। मैं इसके लिए अपने सभी जिले के सम्मानित प्रादिकारियों का सम्मानित तशील अध्यश्यों का सभी का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं अविंदन करता हूं। साक्षियों यो हमारे निजाम बात तशील की बात है। यो भी हमारे तशील के नवनुलुक तशील अध्यश्यों भाई लाजिन प्रसादियाजों जी। हमारे चागरण के पतकार स्याम जी उपाध्या जी। आदरी प्रेम प्रकाश दुबे जी। आदरी भाई राहुर जी। हमारे मनोज जी। सबी लोगों के प्रयास से और हमारे उर्वांचर प्रवक्ता हम लोगों के सनरच्छक आदरी राइदर राइटी का जो अमुली विचार आया है मैं उनका भी स्वागत करता हूँ साथियों बड़े अच्छी बात अभी अमारे तस्य अथिस ने कहा है कि आज जरूर कुछ चंद लोगों के उजह से पत्रकान्टा के शित्म गिरावट आईए लेकिन फिर भी जो अमारा पत्रकार है जिसको न कोई मांदे मिलता है जिसकी कोई स्रुच्छा की गारेंटी नहीं है लेकिन जिस मेहनस से जिस इमांदारी से वह समाचार को खलेक्ट करता है मुख्याले भेजता है दूसरे दिनों वही समाचार जब पेपर निकलता है जो लोगों के बीच में जल जागन काने का क करता है अभी हमारे साथी पत्रकार साथी बता रहे थे कि जिस तर से दूसरों की समस्याओं को लेकर पत्रकार आगे बढ़ता लेकिन जिस तर से पत्रकारों को पीड़न हो रहा है और सासन प्रसासन मौन है आज ऐसे वाता बरण में हम सभी पत्रकार साथियों को एक जुट होकर मजबूती से अपनी समस्याओं को जो आगे लाना होगा तभी हमारी मजबूती को सासन प्रसासन समझने का काम करेगा एक साथिय ने पर अच्छी बात कहा है कभी अगर हम नियूस को कलेट करते हैं उसमें पादस्ता होने से जो सामने दिख रहा हो यह नहीं हम किसी संस्था का किसी ब्यक्त का किसी नेता का किसी छिकेदार का बन कर हकूं नहीं रहना है अगर हम किसी ब्यक्त मिसेश की बात करते हैं उसी दिन से हमारी कद्र घट्टी जाएगी इसलिए मैं अपने सभी साथियों से कहना चाहूंगा प्रत्रकाइटा एक मिशन है प्योफ़ाय नहीं आज भी हमारे ऐसे पत्रकार ग्लामीर सहरी चित्र की जो चैनल के हैं जिस इमांदारी से काम कर रहे हैं मैं उनको धन्यवाद दिना चाहता हूं और यह कहना चाहता हूं अपने तसीर अज्जी से हमारे भाई प्रजीद जी है मनूज जी है जिस तरह से आपने इस निलाम पर तसील को मजबूत बनाया है मेरी सुपकामनायार के साथ है उन्हां हमें आप सभी को सुपकामनाय देता हूं अगर मजबूत रहेगा तभी हमारी एक पहचान होगी लेकिन आज जिस तरह से आप सभी के प्रयास से पुरे जीले में मैं तो जीले के बाहर के बियों जीले हैं चाय गाजीपुर हो चाय उम्मव हो चाय बलिया हो चाय उद्यवलिया हो लेकि जिस तरह से हमारे आजय विस्तरा ने पूरी तनमैता के साथ संगठन को खड़ा करने का काम किया मैं उनको सुपकामाय देता हूं धन्यवाद देता ह कि जिस तरह से अपने साथियों के साथ मिलकर उनके सुख दुख में जो इन्हों में भागदारी इनकी होती है मुझे अप इच्छा इन्हें खना भी स्वास है कि पूरे जीले के जो भी हमारी तरसील है उनके पाधिकारियों के बीच आपसी सामन्ज़त से मनाकर यह जूटता हम दिखानी होगी तभी जो हम किसी समस्या का समधान कर सकते हैं वाइडिया जनीश्यों से इस्वासन बले इस अभी हमारे भाइप प्रकास ने कहा है अभी हमारे पांडेजी ने कहा है कि आप किसी पेपर के संबाद आता है लेकिन आपकी उपर को हें लियां ओल्फ कि पिनारा अगानरे घश लेता है तो ऐस सटक्रेशलार क कि समस्या जो होती है पत्रकार दूसरों की समस्याओं तो जिन रात फ़ाता है और उससी के साथ जब अन्यार होता तो हम लोग मुझ देखते हैं तुसरे का तो हम इस पर चर्चा करेंगे और हमारे सायोगी नियावबात राशील के अध्याच बाइला रिद्धा प्रसाधियादाओं जी की निर्दिशन में या कारिक्रम हो रहा है और हम पेच्छा करेंगे कि या कारिक्रम अच्छे से अच् इसके लिए हमको सर्व प्रथम समाज के प्रत और स्वयम के प्रत इमानदारी वर्तनी होगी तहसील अध्यच राजन प्रसाधियादाओं ने कहा कि हम लोग संगठन की मजबूती के लिए तन मन धन से समर्पित रहेंगे जिला अध्यच अजेकमार मिस्रा ने विस्तार से चर्चा करते हुए कहा कि हमारा संगठन केवल उत्तर प्रदेश ही नहीं बलकि कई प्रदेशों में अपना विस्तार कर रहा है जल्द ही महाराष्ट में भी हमारी सैकडों की टीम होगी कारक्रम के आयोजक, स्कूल प्रबंधत, समाज सेवी सरासुभाव के बिजय पिशकर्मा ने आये हुए लोगों का स्वागत और आभार व्यक्त किया इस अउसर पर स्याम जी उपाध्याय मनोज कुमार बहुद, पंकच कुमार पांडे, प्रेम प्रकास दूबे, राम भव अभिलास, सूरिभान, निरूत दीन, अन्यगर मान्य लोग उपस्तिर रहे, आजम गड़ विवरो निरज प्रजापती की खास रिपोर्ट